Hello everyone, welcome to my channel Deepak Diya Khanna vlogs. तो कैसे हैं आप सब लोग? होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। अभी हो रहा है दोपहर का टाइम। अंदर वाले रूम को थोड़ा बहुत सेट करने में लगी हुई थी। कल आप लोगों ने देखा ना, मैंने थोड़ा सा सामान वहाँ से हटा ही दिया है और सोफे बाहर कर दिए हैं, फोल्डिंग बाहर को उठा के रख ही दिया है। गद्दे वगैरह भी सेट कर दिए जो भी बिछे हुए थे फोल्डिंग पे। कल मुझे कमेंट भी कर रहे थे कई सारे लोग कि दीदी इतना भारी सामान मत उठाया करो, आपको प्रॉब्लम है हार्ट की। तो देखिए कभी कभी करना पड़ता है खुद से भी काम, घर में कोई है ही नहीं है सब काम करने वाला। और जब नेहा थी तब मैंने कराया नहीं, और बच्चों को बुला सकती थी मैं, बच्चे करा देते हैं, लेकिन बच्चों को भी मैंने कल नहीं बुलाया। मैंने सोचा कि खुद से चलो मैनेज कर लेते हैं, और वैसे भी इतने भारी नहीं है ये वाले सोफ़े, सही सही है, मतलब ज़्यादा भारी नहीं है। अगर मैं उठा पा रही थी तो देखो मैं कर रही थी काम, अगर नहीं उठता ना मैं बिल्कुल भी नहीं छेड़ती काम ना, मैं हिम्मत ही नहीं कर पाती करने की। बाकी अभी भी बहुत सारा काम है उस कमरे में, दिखाऊंगी अभी क्या क्या मैंने थोड़ा बहुत और कर लिया। मेरा ना वीडियो बनाने का मन नहीं कर रहा था, सुबह से मैंने काम स्टार्ट कर दिया था, मन नहीं कर रहा था बनाने का। ऐसा लग रहा था कि जल्दी जल्दी बस काम निपटा लूँ, और थोड़ा बहुत फिर बाहर का भी देख रही थी, थोड़ा बहुत फिर अंदर का भी देख रही थी। अभी किचन का भी काम मैंने फैला रखा है, देखो राजमे बना रही हूँ मैं, और कई लोग बोलेंगे राजमे नहीं बोलते राजमा बोलते हैं, तो देखो ये मेरी वर्डिंग है, राजमा राजमे जैसे मैं बोलती हूँ, बाकी पता मुझे भी है कि राजमा ही इसको बोलते हैं। और आज मैं रेसिपी शेयर नहीं कर रही बिकॉज़ बहुत बार रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ, सेम सेम चीज़ से आप लोग भी बोर हो जाएंगे। और लाइट जैसे ही जाती है ना, दोपहर इतनी ज़्यादा हो रखी है, बच्चे फिर भी बाहर निकल के आ जाते हैं हमारे इधर के। और रात को तो भैया पूछो मत, इतने कीड़े इतने कीड़े, वो हवाई जहाज़ वाले, आप लोगों के उधर भी बरसात जाते ही आ जाते होंगे रात के टाइम पे। इतना गंदा लगता है ना सच में। सुबह इतने ढेर सारे पंख जो है घर के आंगन में पड़े हुए थे, दिया तो डर ही गई थी। बहुत गंदा लगता है। बरसात तो अच्छी लगती है पूरा दिन, लेकिन रात में ये बहुत दिक्कत लगती है। सारी लाइटें मैंने बंद कर रखी थी, सिर्फ एक रूम की, इस वाले रूम की जो मैं ज़्यादा यूज़ करती हूँ उसकी जला रखी थी, क्योंकि अंधेरे में भी तो गुजारा नहीं है। और कल लाइट भी बहुत ज़्यादा गई, बहुत लाइट लाइट गई।
आज मैंने बनाए हैं राजमे, मतलब बना ही रही हूँ। रेसिपी मैंने इसलिए शेयर नहीं की क्योंकि बहुत बार बहुत बार शेयर कर चुकी हूँ मैं ये रेसिपी आप लोगों के साथ। तो इस बार मैंने कहा चलो फटाफट से बना लेती हूँ। वैसे भी थोड़े से ही बनने थे, प्याज भी नहीं थी आज मेरे पास, तो सिर्फ टमाटर टमाटर वाले ही बनाए हैं। सब कुछ डाल चुकी हूँ, बस थोड़ा सा पानी डाल के पका लेती हूँ। और साथ में चावल भी नहीं बना रही हूँ, सिर्फ रोटी के साथ दिया को खिलाऊंगी। मेरा अभी पता नहीं क्या, मेरा मन कर रहा है चाउमीन खाने का आज, तो चाउमीन खानी है मुझे।
तो फिर खा लो।
कहाँ से लाऊं?
अरे रखी हुई है ना।
अरे नहीं, बनाने का मन नहीं कर रहा।
मुझे।
हमारा राजमा जो है बनके रेडी हो चुका है, ये देखो। अभी धनिया पत्ती कट करके ऐड कर दूँगी और साथ में दीव को रोटी बना के दूँगी। चावल नहीं बनाए मैंने, चावल मैं शाम को दे दूँगी उसको बना के, अगर खाना चाहिए। गर्मी में तो शाम को भी खा ही लेते हैं, सर्दियों में थोड़ा अवॉइड करती हूँ मैं। शाम के टाइम पर राइस ठंडा होता है तो आ जाओ आप लोग भी खा लीजिए। तो इस अलमारी में से मैंने जो है सूटकेस हटा दिया है, एक तो ये रखा, ठीक है, और एक ये रखा। ये हमारे भगवान जी, इनको मेरे को लगाना है, बस मेरा हाथ नहीं पहुँच रहा तो जतिन से कहूँगी बुलवा के ना लगाए लगवा ही दूँगी उससे। इसमें मेरी साड़ियाँ हैं और इसकी, इसको मैं खोल के देख रही थी तो इसकी चेन टूट गई मुझसे। अब इसको बेड में डाल दूँगी मैं, क्योंकि बाहर रखूँगी तो चूहा वूहा घुसने का डर रहेगा। इसमें ये मेरी सगाई की साड़ी है, बाकी नॉर्मल नॉर्मल साड़ियाँ हैं, मिक्स हैं, मतलब घर में पहनने की भी है। ये देखो ये हल्की सी है, पहन सकती हूँ। ये थोड़ी भारी है। ये मेरी शादी से पहले की साड़ी है, मुझे अच्छी लगी थी तो मैंने ले ली थी। ये मैंने अन्नू भाई के रिसेप्शन में, नहीं शादी में ही पहनी थी, रिसेप्शन में नहीं। बाकी ब्लाउजेज हैं, पेटीकोट हैं, नॉर्मल घर में पहनने की साड़ी हैं जो शादी के बाद थी। और ये वाली प्रियंका चोपड़ा वाली साड़ी बहुत चली थी, ये नेहा के पास भी है सेम। और ये मम्मी की साड़ी है ये वाली, जब मैं थोड़ी मोटी हो गई थी ना, दिया हो गई थी, तो फिर मैंने एक बार पहनने के लिए ली थी, वापस ही नहीं करी। और ये मैंने पहनी ही नहीं, एक बार भी नहीं पहनी ये साड़ी। ये देखो एलिफेंट अब मिला है ये, जब वो चली गई सनाया, उसको बड़ा अच्छा लगता है एली एली एली। तो इसको निकाल देती हूँ। और ये वाली साड़ी पायल जी ने जो दी थी, ये बहुत प्यारी सी, इसको भी मैं तैयार करवाऊंगी, इसी साल पहनूंगी तैयार करवा के ना। इनको डालती हूँ बेड में, थोड़ा बहुत समेटना समाटी करूँगी तभी सुंदर लगेगा कमरा। सो, यहाँ पर जो है मैंने बेड को खोल लिया है, सूटकेस एक तो मैंने सेट कर दिया, बिल्कुल उस तरफ भी खिसका दिया छोटा वाला, और मैं इसको सेट करने की कोशिश कर रही थी, इस तरीके से आ नहीं रहा था तो फिर ऐसे डाल दिया। कुछ सामान निकाला भी है बाहर, उसको भी सही करूँगी। ये छोटे छोटे कपड़े हैं ऐसे ही मतलब फैले पड़े थे इस वाली तरफ, क्योंकि मैंने बीच में कोशिश करी थी निकालने के लिए ताकि नेहा को दिखा सकूँ, आई लेकिन बहुत सारी चीज़ें मैं बता तो रही हूँ, मैं भूल गई उसको दिखाना था कि बता कौन कौन से कपड़े संभाल के रखने हैं, कौन से देने हैं, तो फिर मैं दे दूँगी। इस वाले बैग में दिया की सारी फ्रॉक थी जो छोटी हो गई थी, तो ये भी देखो किसी को दूंगी या फिर नेहा से पूछ लूँगी, संभाल ली है तो संभाल के रखूँगी। सनाया बड़ी होगी तो पहन लेगी, वैसे तो वो मना ही करती है, वो कहती है दे दिया कर, कोई पहन ले अच्छे से। अभी सनाया जब तक बड़ी होगी तब तक और अच्छे अच्छे कपड़े आ जाएंगे फैशन में।
छोटी छोटी सी टी शर्ट्स हैं, सब दिया के हैं, कुछ सोना के हैं। और इतने सारे तो मैंने दे दिए इस बार, सारे दे दिए मैंने कपड़े। दिया के जो शूज़ थे वो छोटे हो गए थे, सब मैं बांट चुकी हूँ। और अभी भी इतने कपड़े हैं, सर्दियों के भी, गर्मियों के भी। तो देखो, निकलवाऊँगी नेहा से। अब की बार रक्षाबंधन पे आएगी ना तो उससे कहूँगी एक्स्ट्रा डेज़ लेकर आई हो। एक दो दिन फालतू, ताकि ये सब चीज़ें भी मैं ख़त्म कर सकूँ। मेरे बेड में ना मेरे लिए ही जगह नहीं है, सच <laughs> बताऊँ तो मेरे लिए ही जगह नहीं है। मैं, मेरा सामान बाहर रुलता फिरता रहता है। और ये वाला बैग मैंने यहाँ एडजस्ट करने की कोशिश की, कर भी दिया, लेकिन एक और रह रहा था, ये देखो। इसमें भी कपड़े हैं, इसको यहाँ डाल रही थी, बहुत छोटा सा स्पेस था, ये नहीं आया तो मैंने कहा चलो फ्रॉक आ जाएँगी तो इसको यहाँ पर एडजस्ट कर दिया। दिखाऊँगी कभी क्या क्या है क्या क्या नहीं है डिटेल में। और और पता है मेरे दिमाग में कुछ चल रहा था अभी, मैं भूल गई, पता नहीं क्या था, कुछ तो चल रहा था। हाँ, बाहर वाले जो दीवान है उसमें भी काफ़ी सारे बर्तन वगैरह रखे हैं, उनको भी जो है बर्तन वाले अंकल को देख के ना चेंज करके कुछ ढंग का ले लूँगी। बड़े बड़े बर्तन हैं जो मेरे को, मेरे यूज़ के भी नहीं है, सच बताऊँ तो। कढ़ाइयाँ तो वैसे भी मैंने अपनी जो पहले यूज़ होती थी जब सब लोग साथ में रहते थे, वो सब उठा उठा के रख दी। एक तो इतनी गंदी हो रखी थी, वो साफ़ तो कभी होती नहीं, कभी नहीं होती, कितना भी मैंने रगड़ने की कोशिश की नहीं हुई। तो वो सब चेंज करके कुछ अच्छा ही ले आऊँगी, वो सब भी दिखाऊँगी मैं आपको, ऊपर से भी परछत्ती से भी उतरवाऊँगी और दीवान में से भी निकलवाऊँगी बर्तन, फिर दिखाऊँगी कि कितने बर्तन, कितना बर्तन जो है यूज़लेस रखा हुआ है। काफ़ी तो ख़राब ख़राब से हैं एकदम बर्तन जो साफ़ ही नहीं होते हैं, और टेढ़े मेढ़े बहुत ज़्यादा बर्तन हैं। सिल्वर के तो इतने ज़्यादा नहीं होंगे, स्टील के ही बहुत सारे हैं। दिखाऊँगी चेंज करके जौन सा लूँगी ना वो भी दिखाऊँगी मैं आपको अच्छे से।
यूँ थोड़ा बहुत रेस्ट करने के लिए एक काम करती हूँ, फिर रेस्ट करती हूँ, फिर करती हूँ, फिर रेस्ट करती हूँ, ऐसे ही काम करती हूँ मैं। अपने आप को थका के कोई काम नहीं करती। और दिया भी बैठी हुई है, अपनी क्ले से खेल रही है। इसको ये मैंने निकाल के दे दिया सफाई करते करते ना, ऊपर मेरी अलमारी में रखा हुआ था, मेरी शादी वाली अलमारी में दे दिया मैंने इसको। कार शेप में बॉक्स है, इतना क्यूट सा, और इसका हैंडल भी है पकड़ने के लिए, ये देखो ऐसे टेडी बियर लग रहा है, वैसे वो लग रहा है, क्या कहते हैं, हाँ बना हुआ है उसी शेप में बना हुआ है ये टेडी बियर और कार की शेप में। खेल लो, दियू खेल रही है इसे, बहुत अच्छे से एंजॉय कर रही है। इसको ऐसी ही चीज़ें पसंद आती हैं। और मैं आपसे क्या कह रही थी कि जो बर्तन वगैरह हैं वो मैं चेंज करूँगी तो मैं सब दिखाऊँगी कितने बर्तन हैं कितने नहीं हैं, मतलब अलग अलग है, कोई पूरा सेट नहीं है प्रॉब्लम। मतलब प्लेट्स हैं वो अलग अलग डिज़ाइन की हैं, और कटोरियाँ हैं वो बिल्कुल पूरा प्रॉपर सेट नहीं है, वो भी अलग अलग डिज़ाइन की है। हमारे घर से ना चोरी बहुत होती थी ना, पहले भी बहुत चोरी होती थी।
चोरी हर फैमिली में होता है, ये तो आपको पता ही है। तो कोई भी प्रॉपर सेट नहीं है बर्तनों का, सब ऐसे ही थे अलग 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 डिज़ाइन के। कुछ जब मेरी देवरानी ने शिफ्टिंग की थी तो वो ले गई थी। मैंने बोला था जो तुमको लेने हैं वो ले लो। बाकी तो काफ़ी सारा तो उसने भी ख़रीदा था अपना सामान। जब नया घर लिया था तो उसने भी काफ़ी चीज़ नई ख़रीदी थी और काफ़ी उसने अपनी शादी की भी नहीं निकाली थी। तो फिर वो नए घर में ही निकाली थी जाके। मैंने भी फिर जो सामान रह गया था, जो देवरानी ने छोड़ दिया था, वो सब उठा के परछत्ती पे ही रखवा दिया था राखी से। और उसके बाद उतरा ही नहीं, कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ी। कढ़ाई भी है, सिल्वर की बड़ी बड़ी है, छोटी भी है, दिखाऊँगी आप लोगों को कभी। सारी चीज़ें अच्छे से दिखाऊँगी, वो सब बदल के मैं कुछ लेकर आऊँगी, जब भी बदलूँगी उसे पहले दिखा दूँगी सबको। दुकान पे जाऊँगी तब दुकान पे भी दिखा दूँगी कितने में क्या गया, कितने पैसे में फिर क्या आया, तो वो सब दिखाऊँगी मैं आपको, ठीक है। बाकी मेरा अभी चाउमीन खाने का मन कर रहा है बहुत ज़्यादा। दियो मंगाऊँ या नहीं मंगाऊँ?
मंगा लो।
हमारे इधर ना मिलती नहीं है दोपहर के टाइम, शाम के टाइम भी खड़े तो होते हैं ठेले, लेकिन इतनी वाहियात बनाते हैं ना, इतनी वाहियात चीज़ें बनाते हैं ना, तो बिल्कुल कुछ नहीं खाने का मन करता। और गिनती के तीन ठेले खड़े होते हैं, वो भी उसमें से दो तो चाउमीन, बर्गर और क्या कहते हैं उसको, चिली पटाटो वगैरह का हो गया, एक सिर्फ मोमोज़ का होता है। इतने गंदे मोमोज़ होते हैं ना, सच बता रही इतने गंदे, इतना गंदा टेस्ट मैंने कहीं नहीं देखा। <laughs> तो ऑनलाइन ही मंगाना पड़ता है या फिर कभी जाओ कहीं पे तो फिर मैं ले आती हूँ, लेकिन ऐसे मतलब पास में कुछ अच्छा ढंग का नहीं मिलता है, है ना दीयू? और सफाई करते करते काफ़ी सारी चीज़ें जो है कम करती जा रही हूँ, करती जा रही हूँ, कबाड़ निकालती जा रही हूँ। इतना निकालती हूँ मैं, इतना निकालती हूँ। आप भी बोल रहे थे, बोल रहे थे इतना सामान क्यों लेती हूँ, तो देखो आता है तो मैं लेती हूँ, बाकी निकाल रही हूँ, अब बहुत सारी चीज़ें निकाल रही हूँ धीरे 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 करके। तो देखो कैसे निकल के आता है, क्या होता है। कपड़े भी कम कर रही हूँ, सब कुछ करने की कोशिश कर रही हूँ, मैनेज करने की कोशिश कर रही हूँ बहुत ज़्यादा, और कामयाब तो हो ही जाऊँगी, है ना। और मैंने कल बात की थी एक टॉपिक पे, करी थी ना कपड़ों को लेके कि किसने भेजे हैं किसने नहीं भेजे, तो एक कमेंट आया था कि आप मतलब जिसको बोल रहे हो उसको बुरा लग जाए। <laughs> तो देखो बुरा लगता है, बुरा लग जाए, मैं अभी इन चीज़ों की परवाह नहीं करती, मैं सिर्फ अपने बारे में सोचती हूँ, मैं नहीं करती परवाह बिल्कुल भी। कई लोग देखो मुझे जैसे दूसरी शादी के लिए भी बोलते हैं, अच्छे के लिए बोलते हैं, मुझे भी पता है, लेकिन मेरा अच्छा किस चीज़ में है वो मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ। मेरे लिए दूसरी शादी, कई लोग बोलते हैं अरे पूरी ज़िंदगी पड़ी है, पड़ी है तो पड़ी है, आपको क्या पड़ी है मेरी, पड़ी है तो पड़ी है। मेरे को आदत हो गई है अकेले रहने की, अकेले जीने की। मैंने मतलब चार साल में अपने आप को बहुत बदल लिया है, बहुत बदल लिया है। पहले मैं नहीं रह पाती थी, Deepak के बिना नहीं रह पाती थी, अभी मैं रह रही हूँ। एक तो मेरी मजबूरी है और मुझे रहना ही पड़ेगा, मजबूरी भी है और रहना ही पड़ेगा, और मेरे को आदत भी हो गई है।
तो मैं रह सकती हूँ। ये दूसरी शादी, तीसरी शादी बेकार की चीज़ें हैं ये, कुछ नहीं रखा इन चीज़ों में। एग्ज़ाम्पल बहुत सारे मैं यूट्यूब पे ही दिखा दूँगी आप लोगों को। जि, जिन्होंने की है वो कौन सा अच्छे से रह रहे हैं, है ना? बाकी जिनको रहना होता है ना वो हर हाल में रह लेते हैं, हर हाल में एडजस्ट कर लेते हैं। जैसे कि मैं, मेरे को रहना है तो मैं हर हाल में एडजस्ट कर रही हूँ। मैं ये नहीं सोच रही कि नहीं नहीं सहारा चाहिए चाहिए या फिर नहीं होना ही चाहिए, पापा ही होने चाहिए। एडजस्ट कर रहे हैं ना हम, Deepak के बिना कर रहे हैं हम एडजस्ट, लेकिन किसी और के साथ नहीं कर सकते एडजस्ट। हम Deepak के बिना कर सकते हैं लेकिन किसी और के साथ नहीं कर सकते हम एडजस्ट। इतना मुझे अपने आप पे भरोसा है और यकीन है कि मैं नहीं कर सकती एडजस्ट। बाकी यार सबकी अपनी अपनी सोच है, किसी की सोच बस इतनी है कि वैसे तो अपने आप को लोग इंडिपेंडेंट बोलते हैं और बोलते हैं कि हम मिसाल हैं, ये हैं, और मिसाल देखा है मैंने किस चीज़ में क्या कौन कितनी कायम करता है, है ना। और दी, दिया का ये भी मिल गया, देखो बनाना रखने का केस ना, स्कूल जैसे ले जाना हो तो ये भी मिल गया। मैं बातें चेंज कर देती हूँ ना, कर देती हूँ मैं बहुत आसानी से चेंज कर देती हूँ। कई बार मेरा नहीं करता किसी, मतलब छेड़ तो देती हूँ बात, लेकिन फिर मेरा मन नहीं करता उस टॉपिक पे बात करने का, तो मैं चेंज कर देती हूँ। लेकिन हाँ सच बता रही हूँ, दूसरी शादी कोई बहुत ज़रूरी नहीं है। एग्ज़ाम्पल यूट्यूब पे भी देखे हैं मैंने और मेरे घर के आसपास मैंने बहुत सारे देखे हैं। मेरे घर के आसपास बहुत सारे लोगों की सेकंड मैरिज हो रखी है, बहुत सारे लोगों की हो रखी है। तो बस इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। होप सो आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फैमिली फ्रेंड के संग। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ ही साथ बेल बटन प्रेस कर देना ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन जो है आप लोगों को टाइम पर मिल सके। Bye bye.